हमारा एरफोर्स हो, हमारी आर्मी हो, हमारी नेवी हो, हमारा स्पेस सेक्टर हो, आज हमारी महिलाओं का हम दम खम देख रहें, देश के लिए, लेकिन दुसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती हैं, और मैं आज लाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूं, एक समाज के नादे हमें गंबीर्ता से सोचना होगा, हमारी माता हो, बेहनों, बेट्यों के प्रति जो अत्याचार हो रहे हैं, उसके प्रति देश का अक्रोश है, जन्सामन का अक्रोश है, इस आक्रोश को मैं मैं हिसído कर रहा हूँ, इसको देश को, समाज को, हमारी रवच्च सरकारों को गंबीरता से लेना होगा महिलाओं के विरुद अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो रख्षसी कृत्य करने के वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो वो सवाज में विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलातकार की ये महलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती है तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में छाया रहता है लेकिन जब ऐसे राख्षसी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है कौने में कहीं पढ़ा रहता है अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी ब्यापक चर्चा होता की ऐसा पाप करने वालों को भी दर पैदा हो कि ये पाप करने की साहलत यह होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है और मुझे लगता है कि ये डर पैदा करना बहुत जरूरी है मेरे प्यारे देश स्वासियो हमारे देश में एक आतर बन गई थी स्वभाव से हम देश को कम आखना देश के प्रति गवरों के भाव का अभाव होना ये पता नहीं क्यों हमारे जहन में गुज गया था और हम तो कभी कभी तो लेट आये तो कहते हैं इंडियन राइट शर्म के साथ हम बोल देते देश को इन चीजों से हमने बाहर लाने में सफलता पाई किसी जमाने में कहाँ जाता करे खिलों ने भी बाहर से आते थे वो दिन देखे हमने आज मैं गर्व से कह सकता हूं कि मेरे देश के खिलाओं और दुनिया के बाजार में अपनी थमख लेकर करके पहुंच रहा खिलो ने हमर एक्सकूर्ण होने शुदू हुए है तो यह जमाना था हम मोबाइल फोन इंपोर्ट करते थे आज मोबाइल फ्लाओं मैं लिट का इको सिस्टिम बना है राज मोबाइल फॉन दुनिया में एक्सपोर्ट करने लगे हैं यह भारत की ताकत है सात्यों भविश्च के साथ सेमी कंडॉक्टर जुड़ा हुआ है आधुनिक टेक्वाउच जुड़ी है यह जुड़ा हुआ है हमने सेमी कंडॉक्टर मिशन पर काम शुरू किया है हरुपकरण में मेडी निया चीप क्यों न हो क्यों यह सपना मेरे देश का नव जवान यहां है सारे इस प्रकार के रीसेच गाम हिंदुस्तान में होते हैं अब प्रोडक्शन भी हिंदुस्तान में होगा सेमिकंड़क्टर का काम भी हिंदुस्तान में होगा और हम end-to-end solution दुरिया को देने की ताकत रखते हैं और हम उसको काई हुआ हुआ है साथ को एक जमाना हम देखा है तूजी के लिए हम कैसा जंगर्श करते थे आज हर उपकरण में हम देख रहे हैं हम तेजी से आगे बढ़े और फायुजी चिस तेजी से पुरे देश में रोल आउ है और देश साथियों में ने कहा हम रुखने वाले नहीं है आई जी पर रुख जाना है वह मन्जूर नहीं है हम सिक जी पर अभी से मिशन बोर्ड़ में काम कर रहे हैं और विश्वें हम उसमें भी अपनी धमक जमाएंगे यह मैं विश्वा से कहता हूं मेरे प्यारे साथ यह डिपेंस सेक्टर है हमारी आदद हो गए थी है डिपेंस बजेट कितना ही क्यों हो लेकिन कभी को सोचता नहीं था कि डिफेंस बजेट बढ़ा तो जाता कहा है डिफेंस बजेट विदेश्चों से खरीजी में चला जाता था अब हम चाहते हैं आत्मनिर भर बने और मैं ह हजारों ऐसी चीजे लिस्ट कर दी है उन्होंने ताइक किया है कि हम विदेश से नहीं लाएंगे राश्ट के दिए जीना क्या कहते हैं यह हमारे सेना के जमानों ने दिखाया है और उसके कारण डिफेंस के सेक्टर में हम आत्मनिर भर होते चले जा रहे हैं आज डिफेंस बनिफेंस